कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है excellent learning classes by Rahul Shukla. और आज का यह वीडियो क्लास टेंथ के फिजिक्स का यह फोर्थ वीडियो है Light चैप्टर का। और पार्ट थ्री में आपने जाना था, पार्ट थ्री तक में आपने काफ़ी चीज़ों को जाना। पार्ट थ्री में आपने सीखा कि जो है दर्पण दो प्रकार से होते हैं, एक तो समतल दर्पण और दूसरा होता है गोलीय दर्पण, जिसमें से समतल दर्पण के बारे में आपने पूरी बात जान ली थी और समतल दर्पण से आपने प्रतिबिंब भी बना लिया था। अब नंबर दो पे आता है गोलीय दर्पण। गोलीय दर्पण जिसको अंग्रेजी में Spherical Mirror कहते हैं, गोलीय दर्पण Spherical Mirror, ये क्या चीज़ है सुनिए। आप कांच का एक खोखला गोला लीजिए, खोखला गोला जो अंदर से एकदम से खाली रहता है। आपने कांच का एक खोखला गोला ले लिया, गेंद की जैसे संरचना आपने एक ठो ले ली कांच की, और इस खोखले गोले को फिर आप काट दीजिए बीच से, ऐसे आपने काट दिया। इस तरह से एक वक्राकार ये जो पृष्ठ आपको प्राप्त हुआ है, एक वक्राकार पृष्ठ आपको प्राप्त हो जाएगा। इस गोले को काट देने से एक वक्राकार पृष्ठ प्राप्त हो जाएगा। और अगर हम इसके एक पृष्ठ पर, किसी भी पृष्ठ पर कलई लगा देते हैं अर्थात पेंट लगा देते हैं, तो इसका एक वक्र पृष्ठ परावर्तक तल के रूप में काम करेगा। एक वक्र पृष्ठ, वक्र मतलब घुमावदार पृष्ठ, एक घुमावदार पृष्ठ इसका परावर्तक तल बन जाएगा। और इस प्रकार के दर्पण को गोलीय दर्पण कहते हैं। ठीक, कोई वक्राकार पृष्ठ, चमकदार पृष्ठ, पारदर्शी माध्यम जिसके एक पृष्ठ पर पेंट लगा दिया जाए तो इस प्रकार से प्राप्त जो निकाय होगा यह गोलीय दर्पण कहलाएगा। और यह अपनी संरचना से दो प्रकार से होता है। अगर इसके दबे हुए तल पर इधर से अगर हम देखें तो ये दबा हुआ तल आपको प्राप्त हुआ है। आपको इधर अगर आप इधर से देखेंगे तो एक दबा हुआ सरफेस आपको नजर आएगा, और अगर आप इस तरफ से देखेंगे तो आपको एक उभरा हुआ सरफेस नजर आएगा। ठीक, दोनों ओर से दो सरफेस आपको नजर आ रहे हैं। अगर जो है आपने इसके दबे हुए पृष्ठ पर पॉलिश लगा दिया, दबे हुए पृष्ठ पर अगर आपने इसके पॉलिश लगा दिया है तो ये वाला दर्पण उत्तल दर्पण कहलाता है। और अगर आपने इसके उभरे हुए पृष्ठ पर, सॉरी, दबे हुए तल पर अगर पॉलिश लगा है तब, हाँ सही तो था जी, उत्तल दर्पण, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कॉनकेव मिरर।
और अगर आपने इसके उभरे हुए तल पर पॉलिश लगा दिया है इस तरीके से, ये जो उभरा हुआ तल है, उभरे हुए तल पर पॉलिश लगा दिए हैं, तब आप इधर से देखिए दबा हुआ तल ही परावर्तक पृष्ठ के रूप में काम करेगा, प्रकाश आपका इधर से ही जा सकता है और इधर से ही परावर्तन की घटना होगी। तो परावर्तक पृष्ठ के रूप में ये दबा हुआ एक वक्र पृष्ठ काम कर रहा है, तो इस प्रकार से जो दर्पण प्राप्त होता है इसको अवतल दर्पण कहते हैं, अंग्रेजी में कॉन्वेक्स मिरर। बात समझ में आ रही है? गोलीय दर्पण, अगर जो है कांच के एक खोखले गोले को हम काट करके अलग कर देते हैं, फिर उसके किसी पृष्ठ पर पॉलिश लगा देते हैं कि उसके एक वक्र पृष्ठ से परावर्तन की घटना हो सके, तो इस प्रकार से प्राप्त दर्पण को हम लोग गोलीय दर्पण कहते हैं। गोलीय दर्पण दो प्रकार से होता है, एक उत्तल दर्पण, दूसरा अवतल दर्पण। उत्तल दर्पण क्या होता है, अगर इस पर पॉलिश हम इस प्रकार से लगा दें कि इसके उभरे हुए पृष्ठ से, ये जो इधर से देखने पर जो उभरा हुआ पृष्ठ नजर आ रहा है, इसके उभरे हुए पृष्ठ से परावर्तन की घटना हो, तो ये वाला दर्पण उत्तल दर्पण कहलाता है, अंग्रेजी में इसको कॉनकेव मिरर कहते हैं। और अगर हम इसी जो हमने कांच जो है कांच का एक भाग जो हमने काट लिया है, इसको इसके अगर हम जो है उभरे हुए पृष्ठ पर पॉलिश लगा दें, उभरे हुए पृष्ठ पर पॉलिश लगा देते हैं, तब इसका दबा हुआ तल ही हमारे काम लायक बचता है, जिस पर प्रकाशिक घटना हो सकती है। इस प्रकार से प्राप्त दर्पण अवतल दर्पण कहलाता है। उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। एक बार पुनः पूरी बात सुन लीजिए। गोलीय दर्पण का पृष्ठ वक्राकार होता है, घुमावदार होता है, और यह दो प्रकार से होता है, उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण। अगर इसका पृष्ठ उभरा हुआ है सामने की ओर, सामने की ओर उभरा हुआ है, दबे हुए पृष्ठ पर पॉलिश लगा हुआ है, अर्थात कि उभरा हुआ पृष्ठ इसका काम कर रहा है, तो ये वाला दर्पण उत्तल दर्पण कहलाएगा, कॉनकेव मिरर। और अगर इसके उभरे हुए तल पर पॉलिश लगा है, दबा हुआ तल काम कर रहा है, तो इस प्रकार से प्राप्त दर्पण अवतल दर्पण कहलाएगा, कॉन्वेक्स मिरर कहलाएगा। ठीक, अब गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ बातें हैं जिन्हें आप जान लीजिए। गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ और बातें हैं जिन्हें आप जान लीजिए। इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, और जितना कुछ भी बोले हैं उस बात को आप धीरे-धीरे करके नोट भी कर सकते हैं वीडियो को पॉज करते हुए। गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ परिभाषाएं, हम लोग का अगला टॉपिक है गोलीय दर्पण। आपको पूरी तरह समझ में आया होगा। कांच के एक गेंद को हम लोग काट लेते हैं, काटने पर जो आकृति प्राप्त होती है, एक तरफ से देखने पर उभरी हुई आकृति होती है, एक तरफ से दूसरी ओर से देखने पर वह दबी हुई आकृति होती है।
अगर हम उसके दबे हुए तल पर पॉलिश लगा देंगे तो उभरा हुआ परावर्तक तल बनेगा, उभरे हुए तल से ही प्रकाशिक घटनाएं होंगी और इस प्रकार से प्राप्त दर्पण उत्तल दर्पण। और अगर हम उसके उभरे हुए तल पर पॉलिश लगा दें तो दबे हुए तल से प्रकाशिक घटनाएं होंगी, इस प्रकार से प्राप्त दर्पण अवतल दर्पण होता है। अब गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ परिभाषाएं, गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ बातें हैं जिन्हें आप सब ध्यान से सुन लीजिए और जान लीजिए। Some definitions related to spherical mirror, ये टॉपिक जितना भी वीडियो आप देखते हुए चलें, बहुत ध्यान से देखते हुए और सुनते हुए सारी बातें आपको याद हो जाएंगी, बहुत आसान शब्दों में है। गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ परिभाषाएं। चलिए एक गोलीय दर्पण, एक क्या दोनों गोलीय दर्पण बना लेते हैं। ये इसके उभरे हुए पृष्ठ पर हमने पॉलिश लगा दिया। कौन सा दर्पण है ये, बोलो कौन सा दर्पण है? ये अवतल दर्पण है। जिसका दबा हुआ तल काम करे वो अवतल दर्पण, कॉन्वेक्स मिरर। ये एक और दर्पण बना देते हैं जी, इसके दबे हुए तल पर पॉलिश लगा देते हैं। ये उभरा हुआ पृष्ठ काम कर रहा है, इस प्रकार से प्राप्त दर्पण ये उत्तल दर्पण है। जिसका उभरा पृष्ठ काम करे वो उत्तल दर्पण, कॉन्वेक्स मिरर। ठीक, चलिए पहली बात इसके बारे में कुछ चीज़ों को जानना है। इसमें कई चीज़ें होती हैं। पहला जो चीज़ होता है इसका ध्रुव, ध्रुव को अंग्रेजी में पोल कहते हैं, इस गोलीय दर्पण का ध्रुव। दूसरी बात इसका वक्रता केंद्र, ये आपको जानना है, सेंटर ऑफ कर्वेचर इसको अंग्रेजी में कहते हैं। फिर मुख्य अक्ष, इसको अंग्रेजी में प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। उसके बाद में वक्रता त्रिज्या, फिर फोकस। छठवीं बात आप इसके बारे में जानेंगे, इसकी फोकस दूरी। कुछ नए नए शब्द हो सकते हैं आपके लिए, लेकिन डरने की आवश्यकता नहीं है, ये सब सारे शब्द आपको याद हो जाएंगे। फोकस दूरी के बाद में फिर आता है नंबर फोकस तल। सातवें नंबर पर आप पढ़ेंगे फोकस तल के बारे में।
चलिए बारी बारी से एक एक चीज़ को हम लोग डिफाइन करते हुए और समझते हुए चलते हैं। वक्रता त्रिज्या को अंग्रेजी में कहेंगे रेडियस ऑफ कर्वेचर। स्क्रीनशॉट लेकर के आप अपने नोट्स पर ज़रूर नोट करना और इसको कई बार रिवाइज करना जब तक कि पूरी बात दिमाग में बैठ ना जाए। फोकस दूरी को अंग्रेजी में कहते हैं फोकल डिस्टेंस, ये फोकल प्लेन। गोलीय दर्पण में इतनी ढेर सारी चीज़ें होती हैं। सबसे पहले नंबर पर ध्रुव। गोलीय दर्पण का जो परावर्तक पृष्ठ है, अर्थात जहां पर हमारा प्रकाश का किरण आकर के टकरा सकता है, जो परावर्तक पृष्ठ है पॉलिश के दूसरी ओर वाला या जो हमारा मेन पृष्ठ है, परावर्तक पृष्ठ का जो मध्य बिंदु होता है उसको हम लोग परावर्तक पृष्ठ का जो मध्य बिंदु होता है उसको दर्पण का ध्रुव कहते हैं। दर्पण के ध्रुव की अंग्रेजी पोल होती है, तो पोल को पी से दर्शाया जाता है। इस दर्पण का ध्रुव, इसका परावर्तक पृष्ठ ये है, इसका मध्य बिंदु ये इसका ध्रुव कहलाता है। ठीक, दूसरे नंबर पर वक्रता केंद्र। तो ये जो आपका दर्पण है ये जिस गोले का एक भाग है, एक बड़े से गोले से काटा हुआ ये भाग है, बड़े से गोले से कटा हुआ भाग है, तो जिस गोले का भाग है उसके केंद्र को इसका वक्रता केंद्र कहते हैं। तो ये जिस गोले का भाग है, चलिए उसकी कल्पना कर लेते हैं। जस्ट इमेजिन, इमेजिन करिए, ये इस बड़ा सा गोला है, इसी का ये कटा हुआ भाग है, इसका केंद्र यहीं कहीं बीचों बीच में होगा। केंद्र से आप सब परिचित होंगे, जहाँ से पूरे परिधि की दूरी समान होती है वो उसका केंद्र कहलाता है। तो ये इसका केंद्र है। इस गोले को हमने इमेजिन किया, इसका बीचों बीच वाला पॉइंट इधर मिला, ये इसका वक्रता केंद्र कहलाएगा। इसका वक्रता केंद्र कहाँ होगा? इधर नहीं, इसका गोला देखिए सर, इसका गोलिया गोला जो है इस तरफ बनेगा, इस तरफ बनेगा तो इसका वक्रता केंद्र बीच में मिलेगा। ये जिस गोले का भाग है उसका केंद्र क्या कहलाता है? वक्रता केंद्र कहलाता है। चलिए अगला जो टॉपिक है मुख्य अक्ष। वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली रेखा, वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिलाने वाली रेखा दर्पण का मुख्य अक्ष कहलाती है। नाम दे दीजिए ये बी। ठीक, वक्रता केंद्र और ध्रुव पी को, वक्रता केंद्र सी, वक्रता केंद्र सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, इसको सी से डिनोट करते हैं। वक्रता केंद्र सी और ध्रुव पी को मिलाने वाली जो रेखा होती है वो इस दर्पण का मुख्य अक्ष कहलाती है। इसका वक्रता केंद्र और ध्रुव को मिला दीजिए, ये रहा भाई, मिल गया, मिल गए। ठीक, ये इधर पी लिखा है, आपको ई ना समझ में आए, इधर लिख देते हैं पी।
ध्रुव को पी से डिनोट करते हैं और परावर्तक पृष्ठ के मध्य बिंदु को ध्रुव कहते हैं। ये जिस गोले का एक भाग है उस गोले की कल्पना कीजिए, बीचों बीच वाला बिंदु इसका वक्रता केंद्र कहलाता है। वक्रता केंद्र और ध्रुव पी को मिलाने वाली जो रेखा है इसका मुख्य अक्ष कहलाती है। और अगला नंबर आता है वक्रता त्रिज्या। तो वक्रता केंद्र और ध्रुव पी, वक्रता केंद्र सी और ध्रुव पी के बीच की दूरी सीपी, वक्रता केंद्र सी और ध्रुव पी के बीच की दूरी को क्या कहेंगे? सीपी। ये पूरी दूरी सी से लेकर के पी तक की दूरी, ये इसका वक्रता त्रिज्या कहलाता है। दूसरे भाषा में इसको कह सकते हैं कि ये जिस गोले का एक भाग है, जिस गोले का भाग है उसके त्रिज्या को, उसके त्रिज्या को इसका वक्रता त्रिज्या कहते हैं। आप देखिए ध्यान से, तो ये वही चीज़ है जो यहाँ बना हुआ है। केंद्र से परिधि की दूरी त्रिज्या कहलाती है। तो ये केंद्र हो गया और ये P जो है परिधि पर ही स्थित है इस गोले के, जो हम लोग इमेजिन करते हैं। तो ये CP जो है इसका वक्रता त्रिज्या कहलाता है। ठीक, चलिए अगला बारी आता है फोकस। फोकस क्या होता है? इसके मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरण है। मुख्य अक्ष के समांतर कोई प्रकाश का किरण ले चलिए, ये आया प्रकाश का किरण, इस जगह पर टकराएगा। टकराने के बाद क्या होगा? ये जो है नीचे की ओर भाग के आएगा। ठीक, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरण परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरण इस जगह पर परावर्तन हो रहा है, परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है, ये बिंदु, ये मुख्य अक्ष है, मुख्य अक्ष यहाँ कट रहा है, ये बिंदु इसका मुख्य फोकस कहलाता है। इसमें भी एक किरण लेकर के चलते हैं, एक किरण ऐसे ले गए, परावर्तक पृष्ठ पर उभार है, आप देखे, देख रहे हैं और कल्पना कर सकते हैं कि यहाँ पर टकराने के बाद में प्रकाश का किरण ये गुजर जाएगा। ठीक, अब हम लोग पीछे इसकी कल्पना करेंगे। कल्पना करने पर आपको जो बिंदु प्राप्त होगा, मुख्य अक्ष जहाँ कट रहा है वही इसका मुख्य फोकस कहलाता है। इसको एफ से प्रदर्शित किया जाता है। ठीक, चलिए फोकस दूरी, मुख्य फोकस तथा ध्रुव पी, ये जो मुख्य फोकस आपको प्राप्त हुआ है और ये ध्रुव पी, मुख्य फोकस तथा ध्रुव पी के बीच की दूरी को एफ पी को इसकी फोकस दूरी कहते हैं। मुख्य फोकस तथा ध्रुव पी के बीच की दूरी को इसकी फोकस दूरी कहते हैं। फोकस से और ध्रुव पी के बीच की दूरी को इसकी फोकस दूरी कहते हैं। एक और बात, ये जो फोकस दूरी होता है एफ पी, ये सी पी का आधा होता है। अभी इसका डेरिवेशन हम लोग करेंगे। फोकस दूरी एफ पी सी पी वक्रता त्रिज्या है, वक्रता त्रिज्या का ये आधा होता है। फोकस दूरी वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। वक्रता त्रिज्या के माप को हम लोग आर से लिखते हैं और फोकस दूरी के माप को स्मॉल एफ से लिखते हैं। अभी जो है आगे के टॉपिक्स में ये सब सारी चीज़ें और बढ़िया से स्पष्ट हो जाएंगी। अगला नंबर सातवां नंबर आता है फोकस तल का।
ठीक, तो फोकस तल का डेफिनेशन, मुख्य फोकस से जाने वाला तथा मुख्य अक्ष के लंबवत, मुख्य फोकस से जाने वाला और मुख्य अक्ष के लंबवत जो तल होता है, मुख्य फोकस से जाने वाला और मुख्य अक्ष के लंबवत जो तल होता है वो इस दर्पण का फोकस तल कहलाता है। हालांकि फोकस तल का भी जो है आपके सिलेबस में कोई विशेष यूज है नहीं, लेकिन जाने रहिए जानकारी के लिए।